अब मैं आपसे जो सवाल पूछूंगा वो कुछ स्ट्रैटेजी से लिहाज से, भले ही आप इसको अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन हम जानना ज़रूर चाहेंगे, क्योंकि आपको मास्टर स्ट्रैटेजिशियन कहा जाता है, राजनीति चुनावी।
जो मैं हूं नहीं, <laughs> मैं सीधा साधा राजनीतिक कार्यकर्ता हूं।
ये ये
लोगों के बीच में रहता रहता, पर्दा पोस्टर लगाता लगाता, बूथ का काम करते करते आगे बढ़ा हुआ कार्यकर्ता हूं, क्योंकि मेरी पार्टी में कार्यकर्ता को आगे बढ़ाने का इतिहास भी है और संस्कृति भी है, इसलिए मैं आज यहाँ पहुंचा हूं।
182 सीटों के लिए 4100 से ज़्यादा उम्मीदवार, विनेबिलिटी फैक्टर जो है वो कैसे असेस किया गया?
देखिए, कोई नई बात नहीं है। स्वाभाविक रूप से पार्टी का काम इतना बढ़ता है, सरकारें अच्छा काम करती है, जीतने की संभावनाएं बढ़ती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग टिकट की मांग करते हैं। मगर वहाँ पर पार्टी का संगठन इतना पुराना है कि हर जिले में हमारे पास जिले को जानने वाले, सीट को जानने वाले कई हमारे संगठनात्मक नेता उपलब्ध हैं। उनको हर चीज़ की जानकारी भी है और वो बिना किसी संकोच से, बिना किसी डर से हर प्रत्याशी के लिए अपना अभिप्राय प्रदेश के पार्लियामेंट्री बोर्ड को देते हैं और प्रदेश का पार्लियामेंट्री बोर्ड उस जिले स्तर से आए हुए अभिप्रायों को संकलित कर कर असेसमेंट लगाता है। फिर भी कहीं-कहीं गलती होने की संभावना रह जाती है, मगर भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता का पार्टी के प्रति इतना निष्ठा ज़्यादा है कि पार्टी की कभी-कभार गलती भी हो जाती है तो कार्यकर्ता इसकी खिलाफत नहीं करता है। बहुत कम लोग खिलाफत करते हैं और जो करते हैं वो बहुत लंबे समय से पार्टी से जुड़े हुए भी नहीं होते हैं। हमारे यहाँ टिकटों के बंटवारे में अक्सर इतना लंबा कंसल्टेशन का प्रोसेस है कि गलती होने की संभावनाएं बहुत कम होती है।
लेकिन इस बार कुछ लोग जो थे वो थोड़ा खुलकर नाराज़गी अपनी व्यक्त कर रहे थे, क्या इससे फ़र्क पड़ेगा?
इस बार नहीं, हर बार करते हैं और मेरा छह चुनाव का अनुभव है, इस बार शायद कम से कम हुआ है।
एक और चीज़ मैं आपसे समझना चाहूँगा वो ये है कि एक सेंस आप लोगों ने लिया टिकट के टाइम पर, फिर मैनिफेस्टो के टाइम पर भी आपने कई सारी फीडबैक्स लिए। अब जब चुनाव एकदम पीक पर चल रहा है तो पहले और अब में आपको क्या कुछ फ़र्क दिख रहा है जनता के मूड में या जिस तरीके से चुनाव आगे बढ़ रहा है?
देखिए, चुनाव जैसे जैसे आगे बढ़ता है, राजनीतिक दलों के प्रचार कम होते हैं और जनता सरफेस पर ज़्यादा आती है, जो अब शुरुआत हुई है। आप पाँच दिन और जाने दीजिए, सिर नीर गुजरात की जनता ही कर देगी, सब लोग बोलने लगेंगे, फिर से एक बार मजबूती से भाजपा की सरकार बनने जा रही है।
सवाल यह है कि कई आ, कुछ मंत्रियों के टिकट भी कटे, अब क्या उनकी परफॉर्मेंस को लेकर सवाल उठने लाजमी नहीं है?
ना, जरा भी नहीं है भाई। कई सारे रोल होते हैं पार्टी में, कई लोगों के टिकट कटते हैं, वो पार्टी का संगठन का काम करते हैं, कई लोग संगठन का काम करते हैं, उनको टिकट मिलता है। पार्टी में हर व्यक्ति एक ही प्रकार की भूमिका करेगा ऐसा तो कभी संभव नहीं होता है। और जिनके टिकट कटे हैं वो भी ज़्यादातर लोग, मैं सबको जानता हूं, इतने अरसे से इनके साथ ही एक सह कार्यकर्ता के रूप में काम किया है, ज़्यादातर लोग काम में लग गए हैं और खुद चुनाव उठा रहे हैं। कई जगह तो नए प्रत्याशी हैं तो प्रत्याशी पीछे हैं और जिसका टिकट कटा है वो आगे है, तो अच्छे तरीके से काम हो रहा है।
Congress ये आरोप लगाती है बार बार कि हमारे कई नेताओं को इन्होंने लिया अपनी पार्टी में।
नहीं, नहीं, वो हम पर आरोप लगाने की जगह उनको आत्मचिंतन करना चाहिए कि वो क्यों छोड़कर जा रहे हैं। अगर वो हमारी ही चिंता करेंगे, अपनी पार्टी की नहीं करेंगे, तो शायद ऐसा ही होगा।